उत्तर प्रदेश में मानसून की सक्रियता ने बारिश का नया दौर शुरू कर दिया है। इस जमाजम बारिश से पूरे राज्य का मौसम सुहावना हो गया है। आस्मान में बादलों की आवाजाही लगातार बनी हुई है और रुकरुक कर बारिश भी हो रही है। मौसम विभाग की भविश्यवानी के अनुसार 13 और 14 अगस्त को यूपी के पूर्वी, पश्चिमी और अवत क्षेत्र के कई जिलों में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। भारतिय मौसम विभाग IMD के अनुसार मंगलवार को गोरखपुर, बस्ती, देवरिया, संत कबीर नगर, गोंडा, श्रावस्ती, कुशी नगर, महाराज गंज, सिधार थंगर, बलरामपुर, बहराइच, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, सहारनपुर, गाजियाबाद, मेर हापुड, बिजनौर, अमरोहा, रामपुर, सहित, अन्य जिलों में बारिश हो सकती है, वहीं पूरवी यूपी के मिर्जापुर, सोन भद्र, वाराणसी, चंदौली, गाजीपुर, माउ, बलिया, और प्रयागराज में भी हलकी बारिश की संभावना जताई गई है, बी- कहा कि इस हफते पूरे यूपी में गरचमक के साथ बारिश का दौर बना रहेगा, सोमवार को वाराणसी, लखनाउ, आगरा और सीतापुर समेत कई जिलों में जोरदार बारिश दर्ज की गई, हालांकि राज्य के कुछ हिस्सों में बार का कहर भी जारी है, बलिया में गं गंगा का जलस्तर धीरे-धीरे कम हो रहा है, लेकिन बार के कारण जन जीवन अभी प्रभावित है, कन्नौज और कानपुर में भी गंगा का जलस्तर बढ़ रहा है, जिससे चिंता का माहौल बना हुआ है, इस मानसून में उत्तर प्रदेश की धर्ती जहां हर्याली से नहा हुई है, वहीं कई इलाकों में बार का खत्रा मंडरा रहा है, सतर्क रही, सुरक्षित रही